बिहार की राजधानी पटना से पश्चिम बंगाल से हावड़ा के बीच प्रस्तावित वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन महज साढ़े छह घंटे में दोनों शहरों की दूरी तय करेगी। 15 अगस्त से यह सेवा शुरू होने की संभावना है। हावड़ा पटना रेलखंड की यह सबसे तेज गति की ट्रेन होगी। ट्रेन की अधिकतम रफ्तार 130 किलोमीटर प्रति घंटे तक रहेगी। पटना के राजेंद्र नगर कोचिंग कॉम्प्लेक्स में ट्रेन में कमीशनिंग का काम तेजी से हो रहा है। आज इस रूट पर ट्रायल हुआ। Semi high speed Howrah Patna Vande Bharat express का ट्रायल रन सुबह करीब आठ बजे पटना स्टेशन से शुरू हुआ। यह आसनसोल होते हुए दोपहर ढाई बजे हावड़ा स्टेशन पहुंची। यह सफर मात्र छह घंटे में पूरा हुआ। गौरतलब है कि वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की अधिकतम रफ्तार 160 किलोमीटर प्रति घंटे तक है। रेलखंड पर तय स्पीड को ध्यान में रखकर ही इसकी गति सीमा की योजना बनाई जा रही है। पटना हावड़ा वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की औसत रफ्तार पटना रांची रूट से अधिक रहने के आसार हैं। रांची रूट पर ट्रेन को नए रास्ते से पहाड़ और टनल के बीच से होकर गुजरना पड़ता है। इस वजह से ट्रैक बेहतर होने के बावजूद एहतियातन ट्रेन की स्पीड थोड़ी धीमी रखी गई है। साथ ही पटना से गया के बीच जगह जगह अवैध क्रॉसिंग की वजह से भी ट्रेन की औसत गति 60 से बासठ प्रति घंटे की है। ट्रायल रन के दौरान ट्रेन की राह में नीलगायों के आने की घटना बार बार होती रही। पटना हावड़ा रूट पर पटना रांची रूट की अपेक्षा व्यवधान कम है। बाईस तीन सौ उनचास और बाईस तीन सौ पचास पटना रांची पटना वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को अगले आदेश तक बरकाकाना टीटी सिल्वे रांची की जगह बदले हुए मार्ग बरकाकाना मूरी रांची के रास्ते चलाया जाएगा। पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार के मुताबिक पटना रांची वंदे भारत के पूर्व निर्धारित मार्ग पर भूस्खलन की वजह से यह बदलाव किया जा रहा है। दरअसल हेहल सांकी स्टेशनों के मध्य पिछले दिनों भारी बारिश के कारण भूस्खलन हुआ था, जिससे ट्रैक पर मलबा आ गया। आपको बता दें कि अभी तक बिहार की राजधानी पटना से हावड़ा और हावड़ा से बिहार पहुंचने में करीब नौ घंटे लगता है, लेकिन यह समय सीमा घटकर मात्र साढ़े छह घंटे रह जाएगा। रेलवे सूत्रों के मुताबिक शनिवार पटना से ट्रायल शुरू हुआ है और यह सफल रहा है। इससे हावड़ा पटना रूट के यात्रियों के लिए कम समय में यात्रा करने का अवसर मिलेगा और इससे दोनों राज्यों के बीच रिश्ते भी और अच्छे होंगे। आपको बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अमृत भारत स्टेशन परियोजना के तहत पूरे भारत में 508 स्टेशनों के पूर्ण विकास का शिलान्यास समारोह इस रविवार को होगा। सियालदा स्टेशन कोलकाता के प्लेटफॉर्म नंबर 6 पर एक समारोह आयोजित किया जाएगा। बहरहाल आज पटना से ट्रायल शुरू हुआ है और यह सफल रहा है। इससे हावड़ा पटना रूट के यात्रियों के लिए कम समय में यात्रा करने का अवसर मिलेगा और इससे दोनों राज्यों के बीच रिश्ते भी और अच्छे होंगे।